तो दोस्तों मैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि अगर आपके पास आधार कार्ड है और दोस्तों आप लोग जो है Phonepe चलाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर Phonepe दोस्तों यूज़ कर रहा हूँ और Phonepe से मैं काफ़ी ट्रांजैक्शन भी कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास केवल और केवल सिर्फ आधार कार्ड है दोस्तों, आधार कार्ड के साथ दोस्तों आपका बैंक अकाउंट लिंक है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि किस तरीके से आप Phonepe अकाउंट बना सकते हैं दोस्तों, किस तरीके से दोस्तों सारा काम आप कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों इस वीडियो को जो है आपको शुरू से लेके अंत तक देखना पड़ेगा, तभी जाकर के दोस्तों आपको पूरी जानकारी पता चलेगा कि हम आधार कार्ड की मदद से Phonepe कैसे बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको डिटेल में दिखाते हैं दोस्तों कि किस तरीके से आखिर हमें आधार कार्ड से बनाना है Phonepe. तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर को ओपन करना है अपने मोबाइल फ़ोन के दोस्तों प्ले स्टोर में। और दोस्तों प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बार में दोस्तों सर्च करना है, Phonepe लिख के आपको सर्च करना है। अब दोस्तों यहाँ पर Phonepe लिख के आपको सर्च करोगे तो यहाँ पर दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर आप Phonepe एप्लीकेशन को अगर रखे हुए हैं और आपका दोस्तों काम जो है अभी तक नहीं बन पाया है, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले अनइंस्टॉल बटन में क्लिक करना है और इसे अनइंस्टॉल कर देना है। और दोस्तों इसका जो लेटेस्ट वर्जन का जो लिंक है दोस्तों, यानी कि आप इसका जो नया वर्जन का लिंक जो है मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है दोस्तों, आपको वहीं से क्लिक करके डाउनलोड करना है, तभी जाकर के दोस्तों ये आपका सारा सिस्टम 2023 में दोस्तों वर्क करेगा। नहीं तो दोस्तों 2022 में आप लोगों ने काफ़ी चीज़ देखा होगा, लेकिन दोस्तों नए साल के हिसाब से दोस्तों सारा चीज़ जो है यहाँ पर सारा सिस्टम चेंज हो चुका है। तो इसका लेटेस्ट वर्जन का लिंक मैंने डाल दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहीं से आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है इस एप्लीकेशन को, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक और छोटी सी दोस्तों एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। तो दोस्तों उस छोटी सी एप्लीकेशन का दोस्तों नाम क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसको दोस्तों डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे फिर से जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है भीम। अब दोस्तों भीम लिखने के बाद इस एप्लीकेशन को दोस्तों आपको जो है सर्च कर लेना है और सर्च करने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट डाउनलोड करके ओपन में क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों ओपन में क्लिक करोगे सबसे फर्स्ट में आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, OTP डालना है और यहाँ पर दोस्तों 4 अंक का आपको अपना पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा, यानी कि दोस्तों आपको पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा 4 अंक का। जैसे कि दोस्तों आप मोबाइल में 4 अंक का दोस्तों पासवर्ड बना के रखते हैं, उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर भी आपको 4 अंक का पासवर्ड आपको डालना है। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों पहले से ही पासवर्ड बना लिया है, तो मैं पासवर्ड को डाल के लॉगिन कर लेता हूँ। आपको भी लॉगिन कर लेना है और यहाँ पर लॉगिन हो जाना है। उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन जो है खुल करके आपके सामने इस तरीके का आ जाता है दोस्तों। अब भीम एप्लीकेशन दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट का दोस्तों एप्लीकेशन है और इसी एप्लीकेशन की मदद से दोस्तों सबसे पहले यूपीआई का दोस्तों ऑप्शन यानी कि सर्विस लागू किया गया था दोस्तों इंडिया में। अब दोस्तों ये एप्लीकेशन हमें मिल चुका है। अब मिलने के बाद हमें यहाँ पर क्या करना है, किस तरीके से सारे काम को मैनेज करना है वो मैं आपको चलिए दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपका जो भी बैंक में आपका अकाउंट है दोस्तों, खाता है, उसको सबसे पहले यहाँ पर लिंक करना होगा। लिंक करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोफाइल ऑप्शन दिख रहा है, जस्ट इस पर आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है दोस्तों। आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्लस आइकन, प्लस पे आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शंस आपको मिलेगा, बैंक अकाउंट और दोस्तों क्रेडिट कार्ड। तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट में क्लिक करना है सिंपली से। और दोस्तों बैंक अकाउंट में जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपसे दोस्तों पूछा जा रहा है कि आपका कौन सा बैंक अकाउंट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करें।
जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आपके पास जो भी बैंक अकाउंट होगा सिर्फ आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। तो वो दोस्तों आपका बैंक अकाउंट जो है, जैसे कि हमारा जो बैंक है दोस्तों सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। अगर आपका दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, चाहे बैंक ऑफ इंडिया है, केनरा बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, चाहे जो भी बैंक है, वो आपको यहाँ से दोस्तों सबसे पहले सर्च कर लेना है। और सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर उस बैंक को आपको ढूंढ करके लिंक करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे हमारा जो है हमारा बैंक जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, तो यहाँ पर हम सर्च करेंगे सेंट्रल, और यहाँ पर दोस्तों जैसे सेंट्रल लिखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों बैंक जो है हमारा आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे यहाँ पर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा लिस्ट में। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया आ चुका है। इसको हम लिंक करने के लिए दोस्तों जस्ट इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक दोस्तों लिंक हो जाएगा। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर दोस्तों लिंक होना स्टार्ट हो चुका है। एंड दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है निकल करके, और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन शो कर देता है, देख सकते हैं यहाँ पर सेट यूपीआई पिन, यानी कि दोस्तों हमें यहाँ पर जो है यूपीआई पिन सेट करने के लिए हमें दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शंस मिल रहा है। पहला ऑप्शन दोस्तों आधार, यहाँ पर देख सकते हैं डेबिट कार्ड का है। दूसरा ऑप्शन दोस्तों हमारा जो है यहाँ पर आधार कार्ड का ऑप्शन हमें शो कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है आधार कार्ड का ऑप्शन यहीं पर आपको शो करेगा। अगर दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ दोस्तों बैंक अकाउंट लिंक होगा और आपने दोस्तों इससे पहले जो है आपका यहाँ पर जो है आपका बैंक जैसे कि दोस्तों केनरा बैंक में है या सेंट्रल बैंक में है, पंजाब नेशनल बैंक में है और काफ़ी दोस्तों बैंक में, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर और जैसे कि बोले तो यहाँ पर इंडोसन बैंक है, तो ये सारे बैंक में दोस्तों आपको आधार कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर काफ़ी लोगों का कहना है कि सर हमें आधार कार्ड का ऑप्शन जो है नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपको आधार कार्ड का ऑप्शन चेक करना है तो यहीं से चेक करना। तो यहाँ पर हमारा आधार कार्ड का ऑप्शन आ रहा है तो हम प्रोसीड में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों एक्सेप्ट में क्लिक करेंगे। एंड दोस्तों जैसे हम एक्सेप्ट में क्लिक करते हैं यहाँ पर इस तरीके का प्रोसेसिंग लेगा दोस्तों, और प्रोसेसिंग लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर जो है लोडिंग ले रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों जब तक ये लोडिंग ले रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट से। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इस तरीके का खुल के आ रहा है। एंड दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमें फर्स्ट 6 डिजिट आधार कार्ड का दोस्तों नंबर डालेंगे। यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर जैसे कि मैंने आपको बताया था आधार कार्ड का नंबर डालेंगे यहाँ पर शुरू का दोस्तों 6 अंक, और डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम प्रोसीड में क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर के साथ दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी भेजने के बाद दोस्तों आपका मोबाइल नंबर के साथ दोस्तों ओटीपी जैसे वेरीफाई होता है उसके बाद दोस्तों आपको अपना पिन को यहाँ पर सेट करने के लिए बोला जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर फॉरगेट कर रहा था, मेरा यहाँ पर पिन जो है ऑलरेडी मैंने यहाँ पर सेट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से जो है आप लोग आधार कार्ड की मदद से यूपीआई पिन को बना सकते हैं दोस्तों, सेट कर सकते हैं। और ये दोस्तों ऑप्शन जो है सभी लोगों को जो मिलना स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको अभी तक नहीं मिला हुआ दोस्तों तो ये ऑप्शन जो है यहाँ पर सभी को मिलना रोल आउट होना शुरू हो जाएगा दोस्तों। नए साल के हिसाब से दोस्तों सभी लोगों को ये ऑप्शन जो है अभी नहीं मिला है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर कुछ ही दिनों के अंदर दोस्तों ये ऑप्शन जो है सभी बैंक में आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप आधार कार्ड का दोस्तों सर्विस उठा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आधार कार्ड से दोस्तों आप लोग जो है Phonepe बना सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। अगर आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।